एकजुटता को लेकर हम क्योंकि बहस कर रहे हैं, दिशा ना मुड़ जाए इस संवाद की। Anupriya जी, आपको मैं शामिल कर रहा हूं चर्चा में, क्योंकि नीतीश जी ने बयान दिया था कि Congress फैसला करे। अब Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया है कि गठबंधन के लिए हम तैयार हैं, लेकिन आपको हमें बड़ा भाई मानना होगा, लीड हम ही करेंगे।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिस तरह की बातें रखी वो इस संदर्भ में था कि आज देश की जो जनमानस है, आम जनता जिस तरह से आज केंद्र की सरकार से परेशान है, क्योंकि एक बार भी हमने यह सरकार को कभी भी अपने किए गए योजनाओं पे या अपनी उपलब्धि पे बात करते नजर नहीं आते हैं। ये हमेशा अगर बात करते हैं तो कभी किसी दल के नेता पे, किसी के आप टाइटल पे बात करने लगते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी विडंबना है कि अगर इस देश में कोई भी व्यक्ति केंद्र के खिलाफ में बोलेगा तो उसको देशद्रोही मान लिया जाएगा, उसको अगर वो विपक्षी दल का नेता है तो उसको ईडी सीबीआई का हवाला देकर के उसको चुप कराया जाएगा। तो इसी को मद्देनजर देखते हुए मुख्यमंत्री, हमारे नेता मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि देश में जितने भी राजनीतिक दल जो विपक्ष में है उनको एक होने की जरूरत है, क्योंकि अब यह देश में की जनता और देश की जनता के लिए, लोकतंत्र के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाने की जरूरत है। सभी पार्टी को अपनी महत्वाकांक्षा को दरकिनारा करते हुए अगर सभी पार्टी एकजुट हो जाएंगी, क्योंकि यह एकजुटता देश के नागरिक के लिए है, तो हम BJP को और देश को भाजपा मुक्त भारत करेंगे और हम सौ पे सिमट देंगे। अब बात जो गठबंधन की बात कर रहे हैं, हमने कहा कि Congress एक राष्ट्रीय पार्टी है, लेकिन साथ में मुझे लगता है कि आज के समय में Congress को जितनी भी पार्टियां उनको एकजुट करने की ओर उनको कोशिश करनी चाहिए, ना कि चेहरा पे, क्योंकि मुझे लगता है कि कई और पार्टियां हैं जिनको आपको एकजुट करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि अगर सौ पे सिमटने की हम बात कर रहे हैं तो कुछ ही राज्यों के आप जो क्षेत्रीय दल हैं उनको साथ लेकर आप नहीं कर पाएंगे।
हम्म
आप अगर वो Congress अगर अपने आप को बड़ा भाई मानने की बात करता है तो मुझे लगता है कि एक बार उनको अपने स्थिति को अन्य राज्यों में देखने की जरूरत है, उनको क्षेत्रीय दलों की सहायता की जरूरत है। तो मुझे लगता है कि पहले अभी मुद्दे की राजनीति करना चाहिए।
अनु Anupriya जी, ये यही तो हम कह रहे हैं ना कि विपक्षी तमाम जो दल हैं वो हाथ तो मिला रहे हैं, लेकिन उनके दिल नहीं मिल रहे हैं, महत्वाकांक्षाएं टकरा रही हैं।
जी
Rahul gandhi कह रहे हैं कि मुझे प्रधानमंत्री बनना है, नीतीश अपना प्रधानमंत्री बनने का सपना पाले हुए हैं।
नहीं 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 रवि जी, मैं इस पे सुधार कर दूं। हमारे नेता ने कहा कि हमारी कोई इच्छा नहीं है कि हम प्रधानमंत्री बने, हम यह चाहते हैं कि भारत भाजपा मुक्त हो। और क्यों हो, ये हमने कहा कि कभी भी यह सरकार महंगाई पे बात नहीं करती, बेरोजगारी पे बात नहीं करती, या कभी भी जिस तरह की हमने देखा एक भ्रष्टाचार निकल के आया है, जितने भी सरकारी संस्था उसको प्राइवेटाइजेशन कर दिया गया, और किनके हाथों में है ये? इनके व्यवसायिक मित्रों के हाथों में है।
लेकिन Anupriya जी, किसी भी जब भी गठबंधन होता है ना तो भरोसा और क्रेडिबिलिटी ये बहुत जरूरी होता है।
तो
नीतीश एक ऐसे कैरेक्टर हैं देश की सियासत में, बिहार की सियासत में, जिसके साथ भी गठबंधन करते हैं वो तोड़ देते हैं।
नहीं
आज जिनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं उनके साथ वो कल को चुनाव, उनके साथ चुनाव लड़ना शुरू कर देते हैं, उनके साथ सरकार बना देते हैं। तो Congress है या दक्षिण में कोई भी पार्टी है, ममता बनर्जी है, दिल्ली में आम आदमी पार्टी है, वो नीतीश पे भरोसा कैसे कर ले कि कल को वो धोखा ना दें, जैसे BJP को दिया था, जैसे तेजस्वी को दिया था।
नहीं रवि जी, अगर आ, रवि जी मैं बता दूं कि 2015 एक एक्सपेरिमेंट जो हम लोगों ने 2015 में किया था, 2014 का अगर लोकसभा चुनाव अगर आपको याद हो, और लोकसभा के चुनाव के बाद ही एक साल जो वर्ष बीता था देश में, यह हमारे लिए बहुत ही, क्योंकि वो चिंता उसी समय से हमारी शुरू हुई कि देश की राजनीति जिस तरह की महत्वाकांक्षा और के साथ में और एक नीति के साथ में भाजपा आई थी, भाजपा उस पर खरी नहीं उतरी। हमने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें सात दलों का mahagathbandhan था और इसी एक्सपेरिमेंट की बात हम कर रहे हैं देश की राजनीति की। दूसरी बात अगर कह रहे हैं कि आप जिस जनाधार के साथ में जाते हैं, हमने 2020 में चुनाव BJP के साथ लड़ा, लेकिन एक BJP का जो चाल और चरित्र था वो उजागर ये हुआ कि उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बिहार की धरती पे आकर कहा कि क्षेत्रीय पार्टियों को खत्म करने की जरूरत है।
ठीक है,
तो इनकी मंसूबा जो है इसको।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, यही यही तो आरोप।